हे गाइस मैं हूँ सीमा और DAAWAT चैनल पर आप सभी लोगों का मैं बहुत बहुत दिल से स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए थोड़ी सी अलग सी रेसिपी लेकर आई हूँ। आज हम लोग बनाएंगे Homemade pineapple crush, जो कि केक में आप लोग आराम से यूज़ कर सकते हैं और ये बिल्कुल मार्केट जैसा ही pineapple crush हम लोग घर पर ही बना सकते हैं गाइस। बस 20 से 25 रुपए में सिर्फ आपको बाहर से pineapple लेकर आना है। एकदम कम खर्चे में, सस्ते में आप लोग इस तरह का मार्केट वाला pineapple crush घर पर ही बना सकते हैं। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। अगर पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो सबसे पहले गाइस Homemade pineapple crush बनाने के लिए हमें pineapple चाहिए होगा। तो यहाँ पर मैंने हाफ pineapple इस तरह से पूरा पील करके उसके ऊपर के जो छिलके होते हैं उसे निकाल कर इस तरह से इस प्लेट में स्लाइसेस करके रख दिए हैं। और इसमें मैंने डालने के लिए यहाँ पर चीनी या जो शुगर आती है वो भी ले ली है। हाफ कटोरी यहाँ पर आपको जितनी चीनी इसमें चाहिए आप इसमें डाल सकते हैं आपके टेस्ट के अनुसार। तो मैंने यहाँ पर हाफ pineapple, छोटा सा pineapple लिया था और इसे पील कैसे करना है इसकी भी रेसिपी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो छोटे-छोटे टुकड़े करके हम लोग इस छोटे वाले मिक्सी जार में इसे डाल देंगे। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप बड़ा वाला मिक्सी जार भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं इसे थोड़ा सा ग्राइंड कर लेती हूँ। देखिए ग्राइंड करने के बाद हमारा pineapple का ये जो पल्प है ये इस तरह से तैयार हुआ है। अब इसमें हम लोग चीनी डालकर एक बार इसे और ग्राइंड कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर आधा कप के करीब ये चीनी ले ली है। आप अपने टेस्ट के अनुसार इसमें चीनी ऐड कर सकते हैं। अब इसी के साथ में मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ा सा pineapple एसेंस। अगर आपके पास है तो आप इसमें डाल दीजिए, नहीं है तो भी चलेगा गाइस, क्योंकि हम लोग pineapple से ही बना रहे हैं तो उसका ओरिजिनल फ्लेवर भी इसमें बहुत ही बढ़िया आता है। लेकिन हम लोग इसे स्टोर करने वाले हैं, इसीलिए मैंने यहाँ पर हाफ टी स्पून के करीब इसमें pineapple एसेंस भी डाल दिया है। फिर से इसे एक बार ग्राइंड कर लेंगे। देखिए चीनी के साथ मैंने अब इसे ग्राइंड कर लिया है। ग्राइंड करते समय इसमें मैंने पानी वगैरह नहीं डाला है, लेकिन आपका पल्प अगर बहुत ज़्यादा थिक हो जाता है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। दो से तीन छोटे चम्मच पानी आपको इसमें ऐड करना होगा। तो चलिए अब यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है। इसमें ये जो pineapple का पल्प हमने निकाला है उसे इसमें डाल देंगे, ताकि अगर कोई भी बड़े वाले टुकड़े इसमें रहेंगे तो ये इसके ऊपर आ जाते हैं। तो इस तरह से मैं इसे छलनी से एक बार छान लेती हूँ ताकि एकदम प्योर पल्प हमें pineapple का नीचे पैन में मिल जाए। अभी मार्केट में pineapple बहुत ही आसानी से मिल जाता है, तो आप लोग इस तरह से ये pineapple crush घर में ही बनाकर रख सकते हैं जूस वगैरह बनाने के लिए, या आप लोग अगर ब्रेड के ऊपर भी इसे लगाकर खाना चाहते हैं तो खा सकते हैं। खास करके केक्स में इसका यूज़ होता है।
तो इस तरह से आप लोग ये pineapple crush घर पर ही बनाकर फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो चलिए यहाँ पर ये जो पल्प है पैन में, इसे मैंने गैस के ऊपर चढ़ा दिया है। अब हम लोग बस तीन से चार मिनट तक इसे पका लेंगे, ताकि ये जो थोड़ा सा थिक है वो थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो जाता है। इसमें मैंने दो से तीन ड्रॉप्स के करीब लिक्विड येलो फ़ूड कलर भी डाल दिया है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। इससे हमारे pineapple crush को एक परफेक्ट मार्केट जैसा कलर मिलता है। अगर आपको कलर नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो देख सकते हैं गाइस, तीन से चार मिनट मैंने इसे थोड़ा सा कुक किया है। इसके बाद आप लोग इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। ये ठंडा होने के बाद और थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है, तो आपको इसे बहुत ज़्यादा थिक होने तक नहीं पकाना है। सिर्फ ये थोड़ा सा इस तरह से ट्रांसपेरेंट हो जाए तो आप लोग समझ जाइएगा कि आपका pineapple crush यहाँ पर तैयार है। बस चार से पाँच मिनट तक ही मैंने इसे कुक किया है। अब यहाँ पर एक बाउल में मैं इसे निकाल लेती हूँ। अभी भी ये crush बहुत ज़्यादा गर्म है। पूरी तरह से जब ये ठंडा होगा तो ये और थोड़ा सा थिक होता है। जैसे हमारा मार्केट वाला pineapple crush होता है ना, सेम उसी तरह से इसकी कंसिस्टेंसी आती है। तो आप इस तरह का pineapple crush बनाकर एयर टाइट कंटेनर में किसी भी ग्लास जार में रखकर फ्रिज में इसे एक से दो महीने तक स्टोर कर सकते हैं। बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होता है। सिर्फ आपको इसे पानी का हाथ नहीं लगने देना है। एकदम ड्राई चम्मच वगैरह उसी से ही इसे बाहर निकालना है। तो ये fresh pineapple की Homemade crush की रेसिपी घर पर एक बार ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। अच्छी लगी है, पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और DAAWAT चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ या नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care.